Hello everyone guys, so इस वीडियो में हम एक प्रोग्राम करने वाले हैं। वो प्रोग्राम बेसिकली क्या है, program to accept three integers and print largest of three but using if only. तो इस क्वेश्चन का मतलब क्या हुआ कि हमें तीन इंटीजर्स को एक्सेप्ट करना है, यानी कि यूजर से वैल्यू मांगनी है, इनिशियलाइज करना है, ठीक है। और हमें जो उन तीनों में से जो सबसे लार्जेस्ट यानी कि सबसे बड़ा नंबर होगा उसको हमें क्या करना है, प्रिंट करना है, ठीक है। लेकिन इसने कंडीशन क्या दी है कि आप इस प्रोग्राम के अंदर आप ओनली इफ़ यूज़ कर सकते हैं, इफ़ के अलावा हम और कुछ यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो प्रोग्राम लिखते हैं, सबसे पहले देखते हैं क्या होगा। सबसे पहले मैं बनाता हूँ अपना मेन फंक्शन, इंट मेन, ठीक है। देन उसके बाद ब्रेसेस। देन मैं क्या करता हूँ, अब मुझे तीन इंटीजर्स चाहिए तो तीन इंटीजर्स के लिए वेरिएबल लेने पड़ेंगे, तो मैं डिक्लेयर करता हूँ इंट ए ले लेता हूँ एक, एक बी ले लेता हूँ, एक सी ले लेता हूँ और सी स्मॉल, और एक वेरिएबल और लेता हूँ, और मैं आपको बताता हूँ वो क्यों लूँगा मैं, ठीक है। एक वेरिएबल मैं लिया डी, एक और ले लिया, ठीक है। अब सबसे पहले मुझे इनकी वैल्यू इनपुट करनी पड़ेगी तीन इंटीजर्स की। मैं करता हूँ C out double quotes slash N, मैं लिखता हूँ enter value of three integers, then हमारे डबल बंद, देन इसके बाद मैं लिखता हूँ सीन स्मॉल आएगा, सीन ए बी सी। अब देखो हुआ क्या लॉजिकली, देखो आप खुद सोचो, मैंने तीन, मैंने क्या ले लिए, तीन इंटीजर्स की वैल्यू मैंने इनपुट कराई, ठीक है। अब सपोज करो, मान के चलो आपने तीन वैल्यू ली ए बी सी, आप ए बी सी में तीनों की अलग अलग इंटीजर वैल्यू डलवा दोगे, लेकिन इसमें ये पता लगाना कि कौन सा मैक्सिमम है, ठीक है। वो हमें बेसिकली तो हमें तो पता ही है, लेकिन उसको प्रिंट करना वो कैसे करेंगे। देखो अब मैं क्या करता हूँ, अब बताता हूँ इस डी का यूज़ क्या है, ठीक है। अब डी क्या है, डी मेरी तरह से एक तरह से आप ये मान लो कि एक ऐसा कंटेनर है जो कि मैक्सिमम वैल्यू स्टोर करेगा। क्या करेगा, एक समय पे जो तीनों में से मैक्सिमम वैल्यू होगी डी उसको स्टोर करेगा, ठीक है। अब मान के चलो मुझे नहीं पता कि अभी ए बी सी में से कौन सा ज़्यादा बड़ा है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, सपोज करो इनिशियली मैं करता हूँ D is equal to A कर देता हूँ। क्या कर दिया, D is equal to A कर दिया मैंने, यानी कि मैं अभी मैंने एज्यूम कर लिया कि ए सबसे मैक्सिमम नंबर है, ठीक है। क्या है, ए ए बी सी में से सबसे मैक्सिमम नंबर है, और उसको मैंने जो मैक्सिमम नंबर यानी नाम का जो मेरा वेरिएबल है डी, उसके अंदर मैंने स्टोर करा दिया, ठीक है। अब देखो कोई दिक्कत ही नहीं है। पहली कंडीशन क्या हो गई, अगर मान लो ए एक्चुअली में सबसे मैक्सिमम हुआ तो मैं क्या कर दूंगा, डी को प्रिंट करा दूंगा सिंपल। लेकिन अगर मान लो अगर ए मैक्सिमम नहीं हुआ, या तो मैक्सिमम हुआ बी, या फिर अगर मैक्सिमम हुआ सी, तब क्या हो गई, ये चीज़ फॉल्स हो जाएगी। अब उस चीज़ के लिए मैं क्या करता हूँ, देखो मैं लिखता हूँ if Suppose if B is greater than D, इसका मतलब क्या हुआ कि पहले देखो D is equal to A कर दिया, यानी कि ए की जो वैल्यू है वो डी में स्टोर हो गई, यानी कि कंडीशन दो हो गई कि पहले की क्या कि ए मैक्सिमम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर मान लो ए मैक्सिमम नहीं है तो सेकंड कंडीशन इस पे आएगा इफ़ पे, कि अगर मान लो कि बी अगर डी से बड़ा हुआ, यानी कि इनडायरेक्टली हम ये चेक करें कि बी क्या जो मैक्सिमम नंबर जो भी हमारा डी है, जो कि बेसिकली किसकी वैल्यू स्टोर कर रहा है ए की, क्या बी उससे भी बड़ा है? अगर बी उससे भी बड़ा हुआ देन ऑब्वियसली क्या होगा, बी बड़ा हो जाएगा ना सबसे, बी सबसे लार्जेस्ट हो जाएगा। तो मैं उस समय क्या कर दूंगा, चेंज कर दूंगा। क्या चेंज कर दूंगा, मैं कर दूंगा D is equal to B. ये मैंने क्यों करा, क्योंकि डी मेरा कंटेनर किस चीज़ का, मैक्सिमम वैल्यू स्टोर करने का, क्योंकि अगर बी बड़ा है डी से तो क्या हो गया, बी लार्जेस्ट हो गया, तो मैंने B is equal to D is equal to B कर दिया, यानी कि बी की वैल्यू मैंने डी में डाल दी, ठीक है। अब एक और कंडीशन आ सकती है कि अगर मान लो कि अगर इफ़ कि जो हमारा सी है, ठीक है, अगर सी बड़ा है किससे, सी अगर बड़ा है डी से, इसका मतलब ये हुआ कि ना तो ए ना तो बी की जो हमारा सी है, जो थर्ड नंबर है, वो अब क्या है बेसिकली जो हमारा डी, जो कि अभी सबसे बड़े एलिमेंट यानी कि जो अभी बी की वैल्यू स्टोर कर रहा है, अगर उससे भी बड़ा है, क्या अगर सी उससे भी बड़ा है तो ऑब्वियसली सी बात है जो ए बी सी है इन तीनों में सबसे बड़ा क्या हो जाएगा इस समय, सी हो जाएगा। तो अब मैं क्या कर दूंगा, सिंपल मैं कर दूंगा D is equal to C, यानी कि अब मैंने क्या कर दिया बेसिकली जो मेरा लार्जेस्ट नंबर था सी, उसको मैंने जो मेरा मैक्सिमम कंटेनर वेरिएबल है डी नाम से, उसको मैंने उसके अंदर डाल दिया, ठीक है। तो अब सिंपल सा लॉजिक है, जो भी बड़ा होगा, अगर ए बड़ा हुआ तो ए तो स्टोर है ही पहले से ही, अगर बी बड़ा हुआ तो वो कंडीशन चेक करेगा ए वाली और D is equal to B हो जाएगा तो बी स्टोर हो जाएगा, अगर सी बड़ा हुआ तो सी स्टोर हो जाएगा। तो पूरा लॉजिक हो गया हमारा, लॉजिक वाला काम हो गया। अब हमें क्या करना है, सिंपल डी को प्रिंट करा देना है, और डी क्या हो जाएगा बेसिकली जो हमारा मैक्सिमम कंटेनर है। सो ऑब्वियसली सी बात है जो तीनों में सबसे बड़ा होगा तो उसकी वैल्यू स्टोर हो जाएगी डी के अंदर, और डी को हम प्रिंट कराते हैं अब सिंपल, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ C out slash N largest integer is D, ठीक है, देन सेमीकॉलन। अब मैं कर देता हूँ ब्रेसेस लगा देता हूँ, ठीक है, बेसिकली। अब इसको रन करते हैं, नहीं सॉरी अब मैंने एक चीज़ भूल गया मैं, रिटर्न ज़ीरो और लगाते हैं उसके बाद, रिटर्न ज़ीरो देन ब्रेसेस बंद है। अब इसको रन करके देखते हैं।
अब मैंने इसको रन करा, अब मेरे से पूछ रहा है enter value of three integers, ठीक है। अब मुझे तीन इंटीजर्स डालने, वैल्यू डालनी है। सपोज करो मैं डालता हूँ, पहले डालता हूँ मैं बेसिकली डालो, मैं डालता हूँ बारह, ठीक है, देन एंटर, देन मैं डालता हूँ दूसरी वैल्यू होगी मेरी सपोज करो नाइन, एंड सपोज करो मेरी तीसरी वैल्यू हो गई फिफ्टीन। तो क्या प्रिंट होना चाहिए, फिफ्टीन प्रिंट होना चाहिए, ये तो हमें पता है ना क्यों, क्योंकि फिफ्टीन इन दोनों में से लार्जेस्ट है। तो अब एंटर दबा के देखते हैं, देखते हैं क्या प्रिंट होता है। तो क्या प्रिंट हुआ, लार्जेस्ट इंटीजर इज़ फिफ्टीन। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि तीन इंटीजर्स अगर हम लें और हमें तीनों में से, में से जो लार्जेस्ट है उसको प्रिंट कराना हो, but condition is using only if, कि हमें खाली इफ़ को यूज़ करके हमें प्रिंट कराना है, तो हम कैसे प्रिंट करा सकते हैं। सो ये इसका प्रोग्राम था और ये इसका लॉजिक था। आई होप आपको समझ आ गया होगा।